लेकिन हमने यनभाव करिये हैं, कई भक्तों को बताई ये अचू को पाए हैं, धन्वान बनने के दस उपाए, पहला उपाए देहली पूजन रोज अपने दरवाजी की देहली को साप करके रखो पवित्र करके रखो देहली पे गव के गोवर से जरूर पहले के जमाने में माताएं उरेन डालती थी उसको जरूर डालो देहली पूजन करोगे देहरी में पवित्रटा रखोगे तो लक्षमी का प्रवेस होगा आपके घर में दूसरा गाय को प्रति दिन रोटी और गुर खिलाएं पहली रोटी जो बने वो गाय को खिलाएं उसमें गुर जरू डाल दें दूसरा उपाय है जो अपने भोजन का पहली रोटी गाय को खिलाता है उसके घर से कभी लक्षमी नहीं भागती तीसरा उपाय सुक्रबार के दिन एक अचू को पाय करें सुक्रबार के दिन एक अचू को पाय करें सुक्रबार को पाँच कोड़ी लें कोड़ी थोड़ी सी केसर चांदी का एक सिक्का चांदी का ना हो तो तामे का सिक्का ले लें लाल रंग के कपड़े में बांध दें अश्ट लक्ष्मी जो हमने आठ लक्ष्मियों के नाम बताए थे उनका नाम लेकर के पूजन कर दें और उस कपड़े को बांध कर लाल अथवा पीले रंग के कपड़े को बांध कर अपनी तिजोरी में रख दें कभी भी धन आपकी तिजोरी से नहीं भागेगा चौथा उपाए शुक्रवार को अन्य दान जरूर दें बलई दो दाने दें एक किलो दें पांच किलो दें कहीं भंडारा चल रहा हो तो चावल दान दें आटा दान दे तिल दान दें अमा विष्या को तिल दान दे सुक्रवार को जो अन्य दान देता है उसके घर पर कभी लक्षमी नहीं घटती पांचमा अचू को पाए पुर्ती दिन नहीं तो सुक्रवार के दिन पीपल का पूजन करें पीपल की जड में दीपक जरूर जलाएं जो यासा करता उसके घर में कभी भी धनकी कमी नहीं पड़ती चक्मा उपाए बुदवार के दिन गडेश मखमान का पूजन करें गुर और चने का प्रशाद लगाएं और उस प्रशाद को कन्याओं में बात दें और बांकी प्रशाद आप स्यम करें पाएं ऐसा करने से आपके घर पर कभी भी धनकी कमी नहीं रहेगी तात्मा उपाए कमल गटे की माला से शुक्रबार के दिन मा लक्षमी के बीज मंत्र का जो जाप करता है उसके घर से कभी भी मा लक्षमी नहीं भागती बीज मंत्र सुनो बीज मंत्र है बैसे टीवी पर बताना नहीं चाहिए पर मात्र एक मंत्र हम आपको बता देते हैं ओम स्रीम हिरीम स्रीम कमले कमलाले नमह इस मंत्र का पुना सुने हैं ओम स्रीम हिरीम स्रीम कमले कमलाले नमह इस मंत्र का जो एक माला प्रति दिन कमल गट्टे की माला से जाप करता है उसके घर पर कभी भी मा लक्षमी उनके घर से कभी नहीं भागती आत्मा उपाय दीपाबली होली और दसे रह देते तीन परवपर अपने घर में एक न एक अनुष्ठान अवस्च करवाएं अगर आप धनवान अमीर हमेशा बने रहना चाहते हों कई बार व्यप्ती धनवान तो बन जाता है पर फिर घाटे में पहुंच जाता और जो समान अवस्था में ऐसा बना रहना चाहता है बढ़ना चाहता हों तो दीपाबली होली और दसेरय के दिन स्री सूक्तम अत्वा विश्रू सहस्त्र नाम का पाठ करवा करके ब्रामणों से अनुष्ठान करवाएं तो वो कभी भी दर्द नहीं हो सकता नौमा उपाए नौमा उपाए है प्रती दिन मा लक्ष्मी और नारायन का पूजन करके एक सो आठ कमल चड़ाएं और ये अगर बिवस्ता ना हो सक है तो केबल सुक्रबार को चड़ाएं और अगर सुक्रबार को नहीं बिवस्ता हो रही है तो अमाविस्या के दिन एक सो आठ कमल के पुस्प है ओम स्रीम ओम स्रीम ओम स्रीम ओम स्रीम ओम स्रीम ऐसा पुस्प अगर मखवती मा लक्षमी और नारायन के चरणों में चड़ाता है तो वो कभी दरिद्र नहीं रहता दसमा उपाए गन्ना के रस से जो सुक्रबार के दिन लक्षमी नारायन का स्री सुक्तम का पाठ बोलते हुए अभिसेख करता है उसके घर पर कभी भी दरिद्रता नहीं रहती है ये धनमान वनने के दस अचू को पाए है ये कभी कटने वाले नहीं ये हम नहीं कह रहे ये बेदोग तो पाए है